इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एस्ट्रल लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 2017.90 है और स्टॉक जो है फ्राइडे के दिन ऑलमोस्ट हमें 5% ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ भी दिखाई दे चुका है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 2654.80 है और इसका 52 वीक लो 1581.55 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, मैंने इसको ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट पे ओपन कर लिया है। टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो वन डे टाइम फ्रेम में हमने इसको सेट कर लिया है। देखिए स्टॉक में जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट 1800 से लेके 1850 का यानी कि ऑलमोस्ट 50 पॉइंट का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो है बन चुका है। स्टॉक जो है यहीं पर आने के बाद में यहीं से हमें पहले भी ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिल चुका था। अभी एग्जैक्टली स्टॉक यहीं से आने के बाद में लगातार दो दिन हमें यहाँ पे तेजी देखने को मिल चुकी है। अगर आप ऊपर के लेवल से इसको बाय करके फंस चुके हो तो आपको पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि स्टॉक जो है मेजर सपोर्ट पर आ चुका है और हाई चांसेस है कि यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जाता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। अगर आप फ्रेश बाय का प्लान करते हो तो इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के आप जो है फ्रेश बाय का प्लान करिए। इसके चलते जल्दी हमें इसमें ऊपर के अच्छे लेवल अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। और नीचे के साइड में अगर हम देखते हैं इसका एमएसीडी की भी बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमें यहाँ पे एक अच्छा सा बुलिश क्रॉसओवर देता हुआ होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि हमें मजबूती के सिग्नल देता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसके चलते हमें स्टॉक में अगेन ऊपर के लेवल जल्द ही अच्छी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। शॉर्ट टर्म या स्विंग ट्रेड के लिए भी प्लान कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर, वहां से चेक करते हैं इसका ओवरव्यू, फोरकास्ट और लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। अब हम आ चुके हैं टिकर टेप वेबसाइट पर। सर्च बॉक्स में कंपनी का नाम सर्च करने के बाद आपको लेफ्ट साइड कंपनी का नाम शो करेगा और उसके नीचे इसकी करंट प्राइस भी शो करेगी। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करेंगे तो current price is more than the intrinsic value. इसकी करंट प्राइस जो है इंट्रिंसिक वैल्यू से भी ज़्यादा है, जो कि हमारे लिए निगेटिव पॉइंट है। R O E versus F D rate की बात करेंगे तो बैंक एफडी रेट से भी बहुत ही अच्छे ज़्यादा रिटर्न हमें स्टॉक में जनरेट होते हुए दिखाई देते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। डिविडेंड की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमें कोई अट्रैक्टिव डिविडेंड देखने को नहीं मिलता है। Entry point, good time to consider, stock is not in overbought zone, मतलब आप यहां से प्लान कर सकते हो एंट्री करने का, क्योंकि स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है। सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या स्विंग ट्रेड के लिए प्लान करते हो तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री बनानी है। तो चलिए अब हम चेक करते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 2019 से लेके 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो ईयर बाय ईयर हमें कंपनी में बहुत ही बढ़िया ग्रोथ दिखाई दे रही है। तो इसके चलते स्टॉक में जो है हमें जल्द ही ऊपर के लेवल अच्छी होते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। अब हम चेक करते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर भी प्रेस करिए ताकि ऐसे आने वाले वीडियोस के अपडेट जो है आप तक पहुंचते रहें। और अभी तक आपने डीमैट अकाउंट भी ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम चेक करते हैं फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 21 एनालिस्ट हमें यहाँ पे 38% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी कम जो है हम यहाँ पे एनालिस्ट रेटिंग इसको कहेंगे। अबाउट 60% होता तो हम उसको काफ़ी अच्छी सलाह कंसिडर कर सकते थे, लेकिन अभी के लिए ये बिलो 40% है तो हम इसको जो है यहाँ पे एक निगेटिव पॉइंट देंगे। देखिए दोस्तों, ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाएंगे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।